तस्यानुजापि तस्यानुकरणं कृतवन्तः। तस्येच्छया तस्य मित्रैः शुभचिन्तकैश्च रायपुरे विवेकानंद विद्यापीठं स्थापितम्। तत्र बी एड प्रशिक्षणस्यापि समुचिता नवाचारी व्यवस्था वर्तते। बस्तर वन प्रांतरे नारायणपुरे अबूझमाड़ क्षेत्रे रामकृष्ण मिशनाश्रमः स्थापितः। अस्य सचिवेन पूज्यपाद स्वामिना निखिलात्मानंदेन अपूर्वं नेतृत्वं प्रदत्तम्। तस्यानुजास्ति तस्य धन अनुजः धन अपि। यहाँ तस्य धन अनुजाः धन अपि, यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है, फिर अनुजाह धन अपि यहाँ विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। तस्यानुकरणम, तस्य धन अनुकरणम इति तस्यानुकरणम, यहाँ भी दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। तो उनके अनुज भी तस्यानुकरणम, उनका अनुकरण कृतवन्तः करने लगे थे। अर्थात स्वामी आत्मानंद तो जो दीन दुखी पीड़ित लोग हैं उनकी सेवा सहायता के लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया। साथ ही साथ स्वामी आत्मानंद के जो छोटे भाई थे वे भी उनका अनुकरण करने लगे, अर्थात वे भी समाज कल्याण में अपने आप को अर्पित कर दिए। तस्येच्छया, तस्य धन इच्छया इति तस्येच्छया, यहाँ पर गुण स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। तस्य इच्छया अर्थात उनकी इच्छा से, तस्य मित्रैः उनके मित्र, शुभ चिंतकैश्च उनके मित्रों और शुभ चिंतकों के द्वारा, मित्रैः मित्रम मूल शब्द है, नपुंसकलिंग का यह शब्द है, तृतीय विभक्ति बहुवचन का यह रूप है, इसका तात्पर्य होता है मित्रों के द्वारा, शुभ चिंतकैश्च अर्थात शुभ चिंतकों के द्वारा, यहाँ भी तृतीय विभक्ति बहुवचन का रूप है। तो उनकी इच्छा से, उनके मित्रों के द्वारा, उनके शुभ चिंतकों के द्वारा, रायपुरे, रायपुर में, रायपुर मूल शब्द है, नपुंसकलिंग का यह शब्द है, रायपुरम, सप्तमी विभक्ति एक वचन का यहाँ प्रयोग हुआ है और इसका तात्पर्य होता है रायपुर में। विवेकानंद विद्यापीठम, विवेकानंद नामक विद्यापीठ की स्थापितम, स्थापना किया। तो उनकी इच्छा से, स्वामी आत्मानंद की इच्छा से स्वामी आत्मानंद के मित्रों और शुभ चिंतकों के द्वारा रायपुर में विवेकानंद विद्यापीठ की स्थापना किया गया है। विवेकानंद, यह भी संधियुक्त पद है। विवेक धन आनंद इति विवेकानंद। विद्यापीठम विद्यायाः पीठम इति विद्यापीठम षष्ठी तत्पुरुष समास का प्रयोग हुआ यहाँ। तो उनकी इच्छा से, स्वामी आत्मानंद की इच्छा से, स्वामी आत्मानंद के मित्रों और शुभ चिंतकों के द्वारा रायपुर में विवेकानंद विद्यापीठ की स्थापना किया गया है। तत्र वहाँ कहाँ? विवेकानंद विद्यापीठ में। तत्र यह अव्यय पद है, स्थानवाचक अव्यय पद, अर्थात यह स्थान को बताता है। जैसे अत्र तत्र जो कहते हैं, ये सभी क्या है? ये स्थानवाचक अव्यय पद है। अत्र कहते हैं, अत्र मतलब होता है यहाँ, तत्र का मतलब होता है वहाँ, अन्यत्र मतलब होता है भिन्न स्थान पर, और सर्वत्र कहते हैं उसका मतलब होता है सभी स्थान पर। और इसी तरह से एकत्र कहते हैं, एकत्र का मतलब होता है इकट्ठा या एक स्थान पर। तो ये सभी क्या है? अत्र, तत्र, अन्यत्र, सर्वत्र, एकत्र, ये क्या है? ये स्थानवाचक अव्यय पद हैं। तो तत्र का मतलब होता है वहाँ। वहाँ कहाँ? विवेकानंद विद्यापीठ में बीएड प्रशिक्षणस्यापि प्रशिक्षण प्रशिक्षणस्य धन अपि इति प्रशिक्षणस्यापि, प्रशिक्षण की भी, कौन से प्रशिक्षण की? बीएड प्रशिक्षण की। चलिए, तत्र बीएड प्रशिक्षणस्यापि, वहाँ बीएड प्रशिक्षण की भी समुचिता, समुचिता अर्थात उचित रूप से भली भांति नवाचारी व्यवस्था वर्तते। नवाचारी व्यवस्था जो, जो है बीएड की, वह वहाँ समुचित रूप से संचालित है। कहाँ? विवेकानंद विद्यापीठ में। ये कैसे हुआ है? ये स्वामी आत्मानंद की प्रेरणा से, उनकी इच्छा से। तो विवेकानंद विद्यापीठ में जो बीएड प्रशिक्षण चल रहा है, शिक्षा के क्षेत्र में जितने नवाचार होते हैं, नई नई पद्धतियां होती हैं पढ़ने पढ़ाने की, इसके विषय में इस बीएड प्रशिक्षण में जो शिक्षार्थी होते हैं उन्हें ये बताया जाता है। उसके अनुसार से शिक्षा में नए नए प्रयोग, नवाचार संपन्न होते हैं। आपके विद्यालय में भी कुछ नवाचार होता होगा, होता है ना? हाँ, तो वैसा ही ये नवाचार के संदर्भ में शिक्षकों को जो प्रशिक्षण दिया जाता है उसका एक साधन बीएड प्रशिक्षण है। तो इसकी व्यवस्था विवेकानंद विद्यापीठ जो स्वामी आत्मानंद के कृपा से, उनकी इच्छा से रायपुर में स्थापित है, वहाँ यह व्यवस्था चल रही है। न केवल यहाँ बल्कि छत्तीसगढ़ के विभिन्न क्षेत्रों में, और न केवल छत्तीसगढ़ अपितु छत्तीसगढ़ से बाहर भी विभिन्न क्षेत्रों में इस तरह के विद्यापीठ की स्थापना की गई है, जहां समाज के विभिन्न सेवा कार्य है संपन्न हो रहे हैं। तो हमारे छत्तीसगढ़ में जैसे बस्तर है, तो बस्तर में भी वहाँ रामकृष्ण मिशन आश्रम की स्थापना किया गया है। आइए आगे जानकारी प्राप्त करते हैं इसकी। बस्तर वन प्रांतरे नारायणपुरे अबूझमाड़ क्षेत्रे रामकृष्ण मिशनाश्रमः स्थापितः। देखिए, आप चित्र में भी देख रहे हैं रायपुर में स्थापित विवेकानंद विद्यापीठ को। इसी तरह से बस्तर छत्तीसगढ़ का महत्वपूर्ण क्षेत्र है और वन संपदा से परिपूर्ण क्षेत्र है, और यहाँ उस बस्तर में नारायणपुर जो के जो अबूझमाड़ क्षेत्र जो कहा जाता है, जहाँ पहुँच जो है अब अभी भी दुर्गम है, अर्थात वहाँ समुचित विकास कार्य विभिन्न कारणों से अभी तक संपन्न नहीं हो पाए हैं। अभी भी वो वहाँ के जो मार्ग हैं वो रहस्यमय हैं, अर्थात सुलझे हुए नहीं हैं। यदि कोई व्यक्ति, नया व्यक्ति उस रास्ते में जाए तो वो भटक सकता है। तो अबूझमाड़, तो बस्तर के नारायणपुर में जो अबूझमाड़ क्षेत्र है वहाँ रामकृष्ण मिशन आश्रमस्य रामकृष्ण मिशन आश्रम स्थापितः। वहाँ भी स्वामी आत्मानंद की प्रेरणा से रामकृष्ण मिशन आश्रम की स्थापना की गई है। और बस्तर में यह जो रामकृष्ण मिशन आश्रम स्थापित किया गया है, इसके सचिव हैं निखिलात्मानंद। निखिलात्मानंद। तो अस्य सचिवेन, तो बस्तर में जो रामकृष्ण मिशन आश्रम है उसके सचिव के बारे में बताया जा रहा है। तो अस्य सचिवेन, इसके सचिव पूज्यपाद अर्थात पूज्यनीय स्वामिना स्वामी निखिलात्मानंदेन, स्वामी निखिलात्मानंद के द्वारा अपूर्वम नेतृत्व प्रदत्तम, अपूर्व नेतृत्व प्रदान किया गया है। अर्थात बस्तर के नारायणपुर अबूझमाड़ क्षेत्र में जो रामकृष्ण मिशन संचालित है उसके सचिव स्वामी निखिलात्मानंद रहे हैं और उन्होंने उस आश्रम की स्थापना करने में अपना अपूर्व योगदान दिया है और साथ ही साथ उसको संचालित करने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। अनेन आश्रमेण शिक्षा, चिकित्सा, कृषि, जनसेवा, कृषक प्रशिक्षण केंद्र, युवा प्रशिक्षण केंद्र, चलित चिकित्सा विपणन क्षेत्रेषु च अतिसंपन्नानि सेवा केंद्राणि संचालितानि सन्ति। आध्यात्मिक क्षेत्रेपि अस्य प्रयासः प्रशंसितः।
अनेन आश्रमेण, इस आश्रम के द्वारा क्या-क्या किया जा रहा है? जो नारायणपुर अबूझमाड़ क्षेत्र में रामकृष्ण मिशन आश्रम स्थापित है, वह आश्रम विभिन्न सेवा केंद्रों को संचालित कर रहे हैं। वहाँ क्या-क्या कार्य संचालित हो रहे हैं इसके विषय में जानकारी दे रहे हैं यहाँ। तो अनेन आश्रमेण, इस आश्रम के द्वारा शिक्षा, चिकित्सा, शिक्षा के क्षेत्र में महत्वपूर्ण कार्य किया जा रहा है, चिकित्सा के क्षेत्र में महत्वपूर्ण कार्य किया जा रहा है, कृषि के क्षेत्र में महत्वपूर्ण कार्य किया जा रहा है, जन सेवा का महत्वपूर्ण कार्य किया जा रहा है और साथ ही साथ कृषक प्रशिक्षण केंद्र भी यहाँ है और युवा प्रशिक्षण केंद्र है। चलित चिकित्सा पद्धति यहाँ पर चल रही है, अर्थात चिकित्सा के लिए हम चिकित्सालय जाते हैं तो वहाँ जो चिकित्सालय की पद्धति है वो कैसा है, वो चलित है, अर्थात उस चिकित्सालय तक लोगों की आवश्यकता नहीं हो, आने की आवश्यकता नहीं होती है। वह चिकित्सालय जो है वह चलित है, अर्थात लोगों तक वह पहुंचकर वहाँ उनका, उनकी चिकित्सा उनके द्वारा किया जाता है। तो विपणन क्षेत्रे सूचा, तो विभिन्न हाट बाजार जो होते हैं ऐसे स्थानों पर वह चल चिकित्सा केंद्र जो है वहाँ जाता है और वहाँ जा कर के लोगों की जो समझ विभिन्न समस्याएं, लोगों की जो विभिन्न शारीरिक समस्याएं होती हैं उनका वो समाधान उस चलित चिकित्सा केंद्र के द्वारा किया जाता है। तो ये सभी केंद्र जो हैं अबूझमाड़ क्षेत्र में रामकृष्ण मिशन जो स्थापित है उसके द्वारा ये सभी सेवा कार्य संपन्न किए जाते हैं। तो ये सभी सेवा कार्य कैसे हैं? अति संपन्नानि, बहुत संपन्न हैं, अर्थात बहुत प्रसिद्ध भी हैं और अच्छी सेवाएं ये लगातार दे रहे हैं। तो सेवा केंद्राणि, ये सभी सेवा केंद्र संचालितानि सन्ति, संचालित हैं। कौन-कौन से सेवा केंद्र संचालित हैं? यहाँ चिकित्सा की सुविधा है, शिक्षा की यहाँ शिक्षा की सुविधा है, चिकित्सा की सुविधा है, कृषि की सुविधा है, जनसेवा की सुविधा है, कृषक प्रशिक्षण की सुविधा है। साथ ही साथ युवाओं को विभिन्न क्षेत्रों में रोजगार प्राप्त करने के लिए भी प्रशिक्षण देने की व्यवस्था है, जो युवा प्रशिक्षण केंद्र के नाम से यहाँ संचालित है। इसी तरह से चलित चिकित्सा जो विभिन्न हाट बाजार में जाकर के लोगों की चिकित्सा करने का कार्य निरंतर कर रही है। तो ये सभी सेवा कार्य जो हैं उस राम, इस रामकृष्ण मिशन आश्रम में नारायणपुर में आज भी संचालित हैं। जैसा कि आप चित्र में देख भी पा रहे हैं, आपको कभी लगे तो आप वहां जाकर देख भी सकते हैं कि यहाँ क्या-क्या कार्य हो रहे हैं। आध्यात्मिक क्षेत्र भी केवल यही नहीं, केवल सेवा के क्षेत्र में ही नहीं, अपितु लोगों को आध्यात्मिक संस्कार की बातें भी वहाँ सिखाई जाती हैं। अध्यात्म कहते हैं ईश्वरीय जो सत्ता है उसके प्रति लोगों को विनत करना, अर्थात उस ईश्वरीय सत्ता का ध्यान करना है, योग करना है, साधना करना है, इसके लिए भी यह जो रामकृष्ण मिशन आश्रम है यह जो है सतत कार्यरत है। तो आध्यात्मिक क्षेत्रे भी अस्य प्रयासः प्रशंसितः। तो रामकृष्ण मिशन आश्रम का जो आध्यात्मिक प्रयास है यह भी बहुत ही प्रशंसनीय है। आध्यात्मिक क्षेत्रे भी संधि अलग करें तो आध्यात्मिक क्षेत्रे धन अपि इति आध्यात्मिक क्षेत्रे भी, यहाँ पर पूर्व रूप स्वर संधि है। आध्यात्मिक क्षेत्रे भी अस्य प्रयासः प्रशंसितः, आध्यात्मिक क्षेत्र में भी इस आश्रम का जो प्रयास है वह प्रशंसनीय है। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्वामी विवेकानंदः रायपुरे द्विवर्ष पर्यंतम समयं व्यतीतवान। देखिए, स्वामी आत्मानंद जो हैं ये रामकृष्ण परमहंस के मार्ग पर चलने वाले हैं और रामकृष्ण परमहंस के प्रसिद्ध शिष्य हुए हैं स्वामी विवेकानंद। तो स्वामी विवेकानंद ने भी छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में दो वर्ष का समय व्यतीत किया है। इसी बात का उल्लेख करते हुए यहाँ कहा गया है कि स्वामी विवेकानंद स्वामी विवेकानंद रायपुरे रायपुर में द्विवर्ष पर्यंतम दो वर्ष तक का समय समयम व्यतीतवान, समय यहाँ व्यतीत किया है, अर्थात स्वामी विवेकानंद जो है रायपुर में दो वर्ष तक रहे हैं। येन जिससे इदम नगरम, यह नगर, कौन सा नगर? इदम नगरम, यह किसके लिए आया है? इदम नगरम, यह पद जो है रायपुर के लिए प्रयुक्त हुआ है। तो येन जिससे इदम नगरम, यह नगर परिपूतमभवत, पवित्र हुआ, अर्थात स्वामी विवेकानंद जैसे महान आत्मा यहाँ रायपुर में दो वर्ष रहे। निश्चित रूप से ये छत्तीसगढ़ वासियों के लिए, रायपुर वासियों के लिए गौरव की बात है कि स्वामी विवेकानंद जैसा, जैसे व्यक्तित्व का धनी दो वर्ष रायपुर में अर्थात छत्तीसगढ़ की राजधानी में रहे हैं। तो उनके रहने से इदम नगरम, यह नगर अर्थात रायपुर नगर जो है वह पवित्र हुआ है। स्वामी विवेकानंद जन्म शताब्दी वर्षे भव्यम स्मारकम निर्मातुम सह आत्मानंदः प्राणपणेनायत। तो स्वामी विवेकानंद के जन्म शताब्दी वर्ष में उनकी भव्य स्मारक बनाने के लिए सह आत्मानंद, वे आत्मानंद प्राणपणेन आयत, अर्थात प्राणपण से जुट गए थे। अर्थात स्वामी विवेकानंद का जो जन्म शताब्दी वर्ष है वह यादगार हो, इसके लिए स्वामी आत्मानंद ने उनका एक भव्य स्मारक बनाने का ठान लिया और वे इस कार्य में सफल भी हुए। आप लोगों ने देखा होगा रायपुर का जो बूढ़ा तालाब कहा जाता है, जिसे विवेकानंद सरोवर का भी नाम दिया गया है, उस विवेकानंद, यदि आपने रायपुर देखा है और विवेकानंद सरोवर को देखा होगा, जिस बूढ़ा तालाब भी कहा जाता है, तो वहाँ तालाब के बीचों बीच विवेकानंद की एक विशाल प्रतिमा का स्थापना किया गया है, जैसा कि आप चित्र में देख भी पा रहे हैं। यह जो सरोवर दिखाई दे रहा है इसे कहा जाता है विवेकानंद सरोवर, और यह जो मूर्ति दिखाई दे रही है बड़ी सी, यह जो मूर्ति है वह है विवेकानंद की। तो इसके निर्माण में स्वामी आत्मानंद ने प्राणपण से जुट गए थे। तो अयम आश्रम, यह आश्रम कौन सा आश्रम? यहाँ पर आश्रम की बात कही जा रही है विवेकानंद आश्रम की। यदि हम रायपुर की बात कर रहे हैं तो रायपुर यदि आपने देखा है तो रायपुर के आपने इस विवेकानंद आश्रम को भी आपने देखा होगा। तो अयम आश्रम, यह जो आश्रम है वह आध्यात्मिक दर्शन से केंद्रमस्ति, आध्यात्मिक दर्शन का केंद्र है। अर्थात लोग जिनको भी शांति की कामना होती है, चिकित्सा की आवश्यकता होती है, प्रशिक्षण आदि की आवश्यकता होती है, पुस्तकें पढ़ने की आवश्यकता होती है, तो उन सब के लिए विशेष सुविधा इस विवेकानंद आश्रम में है। अपूर्व अनोखी शांति का अनुभव यहाँ होता है। आश्रमैव, आश्रम में ही। देखिए, यह जो विवेकानंद आश्रम है केवल शिक्षा के क्षेत्र में और चिकित्सा के क्षेत्र में ही कार्य कर रहा है ऐसा नहीं है, आध्यात्मिक उन्नति के क्षेत्र में भी निरंतर कार्य कर रहे हैं। तो आश्रमैव, आश्रम में ही पाली क्लिनिक इति, पाली क्लिनिक के नाम से औषधालय, औषधालय अर्थात चिकित्सालय भी संचालित है। प्रतिदिन विशेषज्ञ चिकित्सकों के द्वारा विभिन्न असाध्य रोगों की भी चिकित्सा की जाती है। यहाँ आप चित्र में देख रहे हैं विवेकानंद आश्रम में जो औषधालय हैं किस तरह हैं, किस तरह से कार्य करते हैं, इसके विषय में आप वहाँ जाकर जानकारियाँ भी प्राप्त कर सकते हैं। आज भी यह संचालित है। तो ग्रंथालय केवल औषधालय नहीं, यहाँ ग्रंथालय भी है, पुस्तकालय भी है। यहाँ आप जाकर विभिन्न पुस्तकों को पढ़ भी सकते हैं। ग्रंथालय च स्थापितः, यहाँ इस आश्रम में, विवेकानंद आश्रम में जो आध्यात्मिक उन्नति का केंद्र तो है ही, यहाँ औषधालय और ग्रंथालय भी स्थापित किए गए हैं। तत्रैव, वहाँ ही, तत्र धन एव इति तत्रैव, यहाँ वृद्धि स्वर संधि का प्रयोग हुआ है।
तत्र यह अव्यय पद है और एव ये दोनों अव्यय पद हैं। तो अव्यय पदों का भी योग होता है और यहाँ पर योग हुआ है तत्र और एव, दोनों अव्यय पदों का योग हुआ और योग होकर के बनता है तत्रैव, वृद्धि स्वर संधि का प्रयोग हुआ यहाँ। तो तत्र का मतलब होता है वहाँ और एव का मतलब होता है ही, और तत्रैव का मतलब क्या हो जाएगा? वहाँ ही स्थापिते, स्थापित किए गए। ठाकुर रामकृष्ण देवालये, ठाकुर रामकृष्ण देवालय में स्वर्गोपमानी, स्वर्ग धन उपमानी अर्थात स्वर्ग की उपमा देने वाले, आनंदानी आनंद प्रसृतानि फैले हुए हैं, अर्थात वहाँ स्थापित ठाकुर रामकृष्ण देवालय में स्वर्ग जैसा आनंद फैला हुआ है। यदि आपको कभी उस आनंद का अनुभव करना हो तो विवेकानंद आश्रम रायपुर में जो स्थापित है, यहाँ ठाकुर रामकृष्ण का जो मंदिर है, यहाँ स्वर्ग जैसा आनंद मिलता है। इसका आप कभी बैठकर सहज अनुभव कर सकते हैं, अर्थात वहाँ अपूर्व शांति का अनुभव होता है। अब ये स्वामी आत्मानंद कौन थे और उन्होंने क्या-क्या कार्य किया है, आइए इसके विषय में जानकारियां प्राप्त करते हैं। स्वामी आत्मानंद अतीव प्रतिभाशाली वक्ता लेखकश्चापि आसीत्। स्वामी आत्मानंद वे, स्वामी आत्मानंद हैं वे अतीव प्रतिभाशाली वक्ता अर्थात कुशल वक्ता रहे हैं और वे जब बोलते थे तब लोग उनकी बातों को बड़े चाव से सुनते थे, बड़े ध्यान से सुनते थे और केवल बोलते ही नहीं थे अपितु लेखकश्चापि आसीत्, लेखकः धन च धन अपि इति लेखकश्चापि, लेखकः धन च विसर्ग संधि, च धन अपि दीर्घ स्वर संधि। तो लेखकः मतलब लेखक, च मतलब होता है और, अपि का मतलब होता है भी, अपि जो है यह अव्यय पद है। तो स्वामी आत्मानंद जो हैं अत्यंत प्रतिभाशाली वक्ता थे, अर्थात कुशल वक्ता थे और कुशल लेखक भी थे। आध्यात्म संबंधी नाम अन्य विषयाणाम च प्रवचनैः स देशे ख्यातिम लब्धवान। और चूंकि वे संत थे इसलिए और अध्यात्म से जुड़े हुए थे, इसलिए अध्यात्म संबंधी विभिन्न विषयों पर वे स्थान स्थान पर प्रवचन आदि दिया करते थे। तो उनके अध्यात्म संबंधी नाम, अध्यात्म से संबंधित और अन्य विषयाणाम और दूसरे विषयों पर भी, केवल अध्यात्म विषय पर ही नहीं, अन्य, चूंकि वो प्रतिभाशाली थे, वो किसी भी विषय पर बोलने में कुशल थे और पूरी तर्क के साथ अपनी बात रखते थे। तो अध्यात्म संबंधी बातें हों चाहे अन्य विषय हों, तो उन पर उन्होंने स्थान स्थान पर प्रवचन दिया है। तो इस तरह से उनके जो विभिन्न प्रवचन हैं वे देशे ख्यातिम लब्धवान, देश भर में प्रसिद्ध हुए हैं, अर्थात वे अपने प्रवचनों के माध्यम से पूरे देश में प्रसिद्ध हुए। तस्य द्विखंडात्मकं गीता तत्व चिंतनम इति ग्रंथः अतीव मनोहरः अस्ति। उनके द्वारा दो खंडों में गीता तत्व चिंतन की रचना की गई है, जो अत्यंत ही मनोहर है, रमणीय है, पठन योग्य है। जब आप इसको पढ़ें तब वास्तव में गीता का क्या है और गीता की किस तरह से उन्होंने व्याख्या किया है, इसका आपको भली भांति ज्ञान होगा। तो उनके द्वारा दो खंडों में गीता तत्व चिंतन के नाम से एक ग्रंथ लिखे गए हैं, जो अत्यंत ही सुंदर और मनोहर हैं। धर्म दर्शन क्षेत्रे, धर्म के क्षेत्र में और दर्शन के क्षेत्र में अस्य महाभागः, इन महानुभाव का कृतयः कृतियां, तो धर्म और दर्शन के क्षेत्र में इस महाभाव की कृति, महानुभाव की कृतियां पाठकेषु पाठकों में वैज्ञानिक दृष्टि भी वृद्धिम कुर्वन्ति। अर्थात जब पाठक उनके लिखे हुए ग्रंथों को पढ़ते हैं तो केवल धर्म की दृष्टि विकसित नहीं होती है, केवल दर्शन की दृष्टि विकसित नहीं होती है, अपितु उन ग्रंथों में, गीता जैसे ग्रंथों में जो बातें कही गई हैं वे वैज्ञानिक तथ्यों पर किस तरह से खरे उतरते हैं, यह रहस्य उन्होंने सुलझाया है। तो स्वामी आत्मानंद के द्वारा लिखे गए इन ग्रंथों में, इन ग्रंथों के पठन से लोगों की वैज्ञानिक दृष्टि में भी वृद्धि होती है। अर्थात ये ग्रंथ जो हैं लोगों के वैज्ञानिक दृष्टि को विकसित करने में समर्थ होते हैं।